स्वागत है स्टूडेंट्स। क्वेश्चन दिया हुआ है कि particle executes SHM with amplitude 20 centimetre and time period 12 second. What is the minimum time required for it to move between 10 centimetre on either side of the mean position. ठीक है, तो देखो इसको एक थोड़ा सा जनरलाइज मेथड में तुमको बता देते हैं, लेकिन उसके लिए तुमको फेजर डायग्राम आना चाहिए। अगर फेजर डायग्राम नहीं आता है तो इसके बाद एक इक्वेशन वाला मेथड भी हम बता देंगे। तो मान लो कि ये इस तरह से सर्कल बना दिया हमने और इसको डिवाइड कर दिया चार पार्ट में, ठीक है। उसके बाद इसको हम लिख दे रहे हैं mean position plus A mean position और यहाँ पे माइनस ए। तो क्वेश्चन में बोल रहा है कि particle को इधर में कहीं पर सपोज करो कि x, x डिस्टेंस पे सपोज करो कि वो है और उसको इधर के x डिस्टेंस तक जाना है, तो इसमें टाइम जो होगा वो कितना होगा, ये पूछा जा रहा है मेरे से। तो मान लो कि अभी यहाँ पर है और टी टाइम के बाद यहाँ पहुंच गया, तो सर्कल में कहाँ से कहाँ गया, तो सर्कल में ये यहाँ पर था और कहाँ चला गया, यहाँ चला गया। तो एंगल कितना घुमा ये, तो ये जो एंगल घुमा है, so this is the angle, theta मान लो इसको। तो अगर तुम इस वैल्यू को निकाल लिए तो तुम लिख दोगे theta equals to omega T और यहाँ से टी इक्वल्स टू आ जाएगा थीटा बाई ओमेगा। ओमेगा हमको पता है कितना होता है, two pi by time period. तो क्वेश्चन में हम लोग इस तरह से इसको सॉल्व करेंगे। टाइम पीरियड तो क्वेश्चन में दिया हुआ है बारह सेकेंड, थीटा ही सिर्फ निकालने से टाइम पता चल जाएगा। ओके, तो इसके लिए हम पहले देखते हैं x का वैल्यू कितना, a का कितना, a बीस है और x जो है वो दस है। तो इस एंगल को मान लो अल्फा और ये हो जाएगा बेस और ये हो जाएगा hypotenuse. So cos alpha equals to base by hypotenuse. तो यहाँ से अल्फा आ जाएगा वन बाई टू, मतलब कि thirty degree, sorry sixty degree, pi by three. तो अगर थीटा का वैल्यू पाई बाई थ्री है, थीटा का वैल्यू अगर पाई बाई सॉरी अल्फा का वैल्यू अगर पाई बाई थ्री है तो ये जो थीटा है ये कितना होगा, ये पाई बाई सिक्स होगा, क्योंकि टोटल नाइन्टी होता है, जिसमें से इधर हमने पाई बाई थ्री ले लिया मतलब साठ डिग्री, तो इधर तीस डिग्री। अगर ये तीस है तो सिमिलरली ये भी तीस होगा।
तो फाइनली टाइम इक्वल्स टू आ जाएगा, थीटा कितना आ गया, pi by six, pi by six, pi by three upon two pi into time period, ये कट गया तो टी बाई सिक्स हुआ, और टी बाई सिक्स का वैल्यू कितना है, बारह बाई छः, तो ये दो सेकेंड मेरा आंसर आ गया। ये एक तरीका था जो फेजर डायग्राम था, ठीक है। अब एक तरीका बताते हैं जिसमें से इक्वेशन के हिसाब से हम सॉल्व कर सकते हैं। देखो मान लो हम एक SHM का इक्वेशन लिखते हैं, x बराबर a साइन ओमेगा टी, ठीक। अब इस इक्वेशन में तुमको x का वैल्यू, डायग्राम बना लो पहले यहाँ पे, जैसे ये mean position है और ये प्लस ए और ये minus A, particle suppose x पे है और इसको माइनस एक्स तक जाना है, ओके। तो यहाँ पर हम एक काम करते हैं, हम ऐसा सोचते हैं कि mean position से यहाँ तक जाने में कितना टाइम लगा होगा, ये हम निकाल लेते हैं। मतलब जीरो से टी तक जाने में कितना टाइम लगा होगा। तो उसके लिए x का वैल्यू कितना लेना होगा, दस, a का वैल्यू बीस बोला था, साइन ओमेगा टी। तो यहाँ से साइन ओमेगा टी कितना आ जाएगा, वन बाई टू, मतलब कि ओमेगा टी जो एंगल है वो पाई बाई सिक्स होना चाहिए, थर्टी डिग्री। ओमेगा क्या होता है, टू पाई बाई टी। तो यहाँ से टाइम आ जाएगा टी बाई बारह सेकेंड्स, और टी का वैल्यू बारह है तो बारह बाई बारह एक सेकेंड। तो इससे क्या पता चला, इससे ये पता चला कि इस पॉइंट से यहाँ तक जाने का टाइम है एक सेकेंड। तो अगर हम इस ब्लॉक को यहाँ से यहाँ लाते तो एक सेकेंड लगेगा, फिर सिमिलरली इधर और यहाँ तक जाने में एक सेकेंड लगेगा, मतलब कि प्लस टेन से माइनस टेन तक जाने में कितना सेकंड लग जाएगा, दो सेकंड। तो ये दूसरा तरीका हुआ, ठीक है। अब तुम जो तरीका अपनाना चाहो उससे बना सकते हो। आई होप तुमको ये डाउट क्लियर हो गया होगा। Thank you.